नमस्कार दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो में हम आपके लिए गंगोर व्रत की दूसरी कहानी लेकर आए हैं राजा के बोई जोचने माली के बोई दूब राजा के जोचने बढ़ते गए लेकिन माली की दूब घटी गई एक दिन माली ने सोचा कि क्या बात है राजा के जोचने तो बढ़ते जा रहे हैं और मेरी दूब क्यों घटी जा रही है वो एक दिन अपनी दूब में छुपकर बैठ कया उसने देखा कि राजा की बहु बेटियां कुछ कुवारी लड़कियों के साथ आई और उसकी दूब तोड़कर ले जाने लगी तो उसने उनकी ओड़नी पकर ली और पूछने लगा कि तुम मेरी दूब क्यूं ले जा रही हो राजा की बहु बेटियां और लड़कियां बोली हम सोला दिन गणगोर पूछते हैं सोला दिन बाद जब हमारी गणगोर विदा होगी तब हम तुम्हें अपनी पूजा का सारा सामान हलवा, लापसी, घेवर, मिठाई आदी दे जाएंगे तब माली ने उनकी ओड़नी छोड़ दी सोला दिन पूरे हुए माली अपनी मा से बोला मा मैं डूंगर में पत्थर तोड़ने जा रहा हूँ राजा की बहु बेटियां आएं तो सोला दिन का पूजापा लेकर रख लेना राजा की बहु बेटियां आई और माली की मा को सोला दिन का पूजा पाटा देकर चली गई बाहर से मालन का बेटा आया तो बोला, मा राजा की बहु बेटियां आई थी तो उसकी मा बोली, हाँ बेटा आई थी फिर वो पूछने लगा, क्या देकर गई, मालन बोली बेटा वो बहुत सारा खाना देकर गई है, रसोई में रखा है बेटे ने जब रसोई खोली, तो उस से रसोई नहीं खोली तब उसकी मा बोली, बेटा रसोई नहीं खोल पा रहा, पराई जाई कैसे धबेगा बेटा बोला मा पराई जाई तो ढाब लूँगा लेकिन रसोई नहीं खुल रही तब मा ने आकर चिंटी उंगली से छीटा दिया तो रसोई जट से खुल गई वहां देखा तो ईसर जी पाग बांध रहे थे और गौरा जी चर्खा कात रही थी और रसोई में अनधन का भंडार भरा हुआ था बोलिये ईसर गंगोर की जै